Hi friends, welcome back to my channel Arifa fashion designer. आज हम श्रग बनाना सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं ड्राफ्टिंग से। फैब्रिक हम फोर मीटर यूज़ करेंगे। देखिए टू मीटर फैब्रिक हम कट करते हुए मार्किंग करेंगे। बैक के लिए हम वन इंच ऊपर की ओर से एक्स्ट्रा रखेंगे। शोल्डर हम रखेंगे सेवन इंचेस, नेक रखेंगे थ्री इंच, आर्म होल रखेंगे seven and half, waist length रखेंगे फिफ्टीन, चेस्ट विड्थ है हमारी इलेवन, वेस्ट रखेंगे हम टेन इंचेस। ठीक है, इस तरह से हमें क्रॉस मार्क करते हुए आर्म होल का शेप देना है। हाफ इंच नीचे की ओर शोल्डर डाउन करते हुए नेक से वन इंच ऊपर की ओर लेते हुए हम राउंड मार्क करेंगे और शोल्डर ऊपर की ओर अटैच करेंगे। फुल लेंथ रखेंगे हम फिफ्टी टू, टू इंच ऊपर की ओर क्रॉस करते हुए हम मार्क करेंगे। नेक्स्ट हम कटिंग करेंगे। जिस तरह से हमने ड्राफ्टिंग की है ना, सेम उसी पर से हमें कट करना है। वेस्ट राउंड पे हम नॉट लगाएंगे। फ्रंट में हम स्लिट बनाने के लिए ओपन रखेंगे। सेंटर पार्ट से हमें कट करना है। नेक के लिए हम विड्थ रखेंगे थ्री इंचेस और लेंथ रखेंगे फाइव इंचेस। देखिए इस तरह से हमें क्रॉस मार्क करके शेप बनाना है। कट करेंगे। देखिए ये हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम स्टिचिंग करेंगे। फर्स्ट हम सीधे के ऊपर सीधा रखते हुए शोल्डर्स अटैच करेंगे। दोनों भी साइड के हमें शोल्डर्स अटैच करना है। नेक्स्ट साइड फिटिंग स्टिचिंग करेंगे। वन एंड हाफ इंच जितना सीम अलाउंस रखते हुए हम स्टिचिंग करेंगे। फुल लेंथ बॉटम तक हमें स्टिचिंग करना है। देखिए दोनों भी साइड हमें इसी तरह one and half inch seam allowance रखते हुए स्टिचिंग करना है। देखिए ये हमारी साइड फिटिंग स्टिच हो चुकी है। अब हम नेक राउंड मेजर करते हुए क्रॉस पट्टी कट करेंगे और नेक राउंड पर स्टिच करेंगे। देखिए ये इस तरह से रेडी हो चुकी है। अब हम फ्रंट के स्लिट्स पर स्ट्रिप अटैच करेंगे। टू टू इंचेस मार्क करते हुए हम स्ट्रिप कट करेंगे। देखिए ऊपर की ओर से हमें फोल्ड करते हुए स्टिचिंग स्टार्ट करना है। जितनी हमारी श्रग की लेंथ है ना फ्रंट के स्लिट पर, उतना हम फैब्रिक कट करते हुए अटैच करेंगे।
अंदर की ओर हमें फोल्ड करते हुए देखिए स्टिचिंग करना है। दोनों भी साइड हम इसी तरह से फोल्ड करते हुए अंदर की ओर स्टिचिंग करेंगे। अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Arifa Fashion designer को। नेक्स्ट हम बॉटम को भी अंदर की ओर फोल्ड करते हुए स्टिचिंग करेंगे। फुल बॉटम हमें स्टिच करना है। स्लिट में हम ऊपर की ओर टिच बटन स्टिच करने के लिए पट्टी रेडी करेंगे। देखिए हमें लेंथ 12 इंचेस और विड्थ 3 इंचेस रखते हुए फैब्रिक कट करना है और फोल्ड करते हुए स्टिचिंग करना है। देखिए इस तरह से हमें स्ट्रिप को पलट कर सीधा करना है और एंड क्लोज करना है स्टिचिंग कर कर। देखिए हाफ इंच जितना बाहर की ओर हमें रखते हुए स्टिचिंग करना है। देखिए ये रेडी हो चुकी है हमारी स्ट्रिप। अब हम टिच बटन्स ऐड करेंगे। ऊपर हम शो बटन अटैच करेंगे। ये हमें स्टिच करना है। देखिए ये हमारा फाइनल लुक रेडी है। अगर आपको फुल स्लीव्स विद गैदर सीखना है तो मैं आई बटन में ऐड करूँगी या आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में जा कर के चेक कर सकते हैं।